बश्कार दोस्तों मैं हर्सां बरोडा से मेरी गार्ड़निंग चैनल सेट्स ओपाइन में आप सपी का स्वागत है दोस्तों आज मैं आपसे पेंडरनांस प्लांट के बारे में बात करने वाली हूँ पेंडरनांस का प्लांट बहुत सुन्दर दीखता है और उसका पत्य या Varigated आती है यह hardy प्लांट है और बहुत easily grow हो जाता है यह दिखने में भी बहुत सुन्दर लगता है और अपने गार्डन की सोबा और बढ़ा देता है दोस्तों उसमें से नए नए बेबी प्लांट निकलते रहता है उससे निकलके आप गंबले में या तो हेंगिंग बास्केट में या तो कोई हेज की तरह आप लगा सकते हैं इसको केवड़ा भी बोलते हैं उसमें दो कलर ग्रीन और यलो कलर की लाइनिंग जैसे आती है और कोई भी जमीन में कोई भी आसानी से लग जाता है इसलिए बीगिनर के लिए भी यह बहुत अच्छा प्लांट है उसको ज्यादा पानी की भी जरूरत नहीं पड़ती और ज्यादा क्यार करने की भी जरूरत नहीं पड़ती यह उसमें से एक बेबी प्लांट निकला है वो मैं आपको गंबले में कैसे लगाते हैं वो लगा के दिखाती हूं इस तरह नए नए बेबी प्लांट में से निकलते रहते हैं और आप एक प्लांट में से कहीं सारे अनिक प्लांट बना सकते हैं यह देखिए यह उसमें बहुत सारे बेबी प्लांट निकल रहे हैं मैंने अलग-अलग जगा में लगाया है यह यह पोर्ट में लगाया है बहुत अच्छी तरह ग्रो कर रहा है ने हैज के तरह भी लगाया है और यह हैंगिंग में भी लगाया है हैंगिंग बास्केट में भी यह बहुत सुंदर देखता है दोस्तों आपके पास यह नहीं है तो कहीं से लाके आप लगा दीजी बहुत इजीली ग्रो हो जाता है और ज्यादा पानी भी नहीं चाहिए उसको तीन-चार दिन पानी नहीं देंगे तो भी वह ब्लांट अच्छ तरह वह सफाई कर लिए शुक्य पत्ते निकाल लिए और उसमें यह मैं गंबले में ग्रो कर रही हूं तरह अच्छी तरह उसमें मीट्टी भर दीजिए और फिर से पानी अच्छी तरह दे दीजिए और उस रीड़ वाली जगह में रख दीजिए आपका प्लांट अच्छ सुंदर और हारडी प्लांट है और इसदेव पलांट है तो आप यह लिए लगा सकते हैं और आपकी गारड़न की सुंदरता बढ़ा सकते हैं जोस्तों अ मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा और मेरी चैनल को सब्स्क्राइब का ना विंगार निंग!